आज हम लोग बात करेंगे Grammarly versus ProWritingAid के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं Grammarly versus ProWritingAid के बारे में। कौन सा टूल यहाँ पे ज़्यादा अच्छा है, ग्रामर चेकिंग के लिए कौन सा अच्छा है, ब्लॉगर्स के लिए कौन सा अच्छा रहेगा, प्राइस वाइज कौन सा अच्छा है, कौन सा आपको बाय करना चाहिए, मैं यहाँ पर कौन सा यूज़ कर रहा हूँ, किसके क्या प्रोज है क्या कॉन्स हैं, सब कुछ आज के इस वीडियो में। सो, मैं और मेरी टीम यहाँ पे बहुत सारा ऑनलाइन कंटेंट पब्लिश करते हैं and we have use both of them extensively. उसके बेसिस पे कंपैरिजन होने वाला है। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Interface के बारे में। जैसे आप लोग Grammarly पे लॉगिन करोगे आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का Interface दिखाई देगा। अगर आपको कोई भी नया डॉक्यूमेंट क्लिक करना, ओपन करना है तो will click on new and यहाँ पर हमारा नया डॉक्यूमेंट आ जाएगा। राइट हैंड कॉलम पे आपको सारी जो भी इसके सजेशंस रहते हैं वो सब मिल जाएंगे एंड नीचे यहाँ पर आपको फॉर्मेटिंग के लिए ऑप्शंस मिल जाएंगे। ProWritingAid पे हमें कुछ इस तरह का Interface दिखाई देता है। ऊपर यहाँ पर आपको सारे रिपोर्टिंग ऑप्शंस मिल जाते हैं, करेक्शंस वगैरह सब यहाँ पर आपको ऊपर मिल जाते हैं एंड लेफ्ट हैंड साइड से आप लोग यहाँ पर नया अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हो। Goal Settings की बात करी जाए तो Grammarly में हमें यहाँ पे चार ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, ऑडियंस, फॉर्मेलिटी, डोमेन किस डोमेन में है और क्या आपका इंटेंट रहेगा। ProWritingAid में बात करी जाए तो गोल्स में यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, बिजनेस, टेक्निकल, क्रिएटिव, कि किस तरह का यहाँ पर आप लोग कंटेंट लिख रहे हो, इज इट फॉर वेब, यहाँ लॉन्ग फॉर्म है, टेक्निकल लिख रहे हो, बिजनेस के लिए लिख रहे हो, अकेडमिक है, कैजुअल है, या फिर कुछ स्क्रिप्ट लिख रहे हो, सबके यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट गोल्स देखने को मिल जाते हैं। Score की बात करें तो Grammarly में यहाँ पर आपको एक टॉप राइट हैंड कॉर्नर पे मिल जाएगा, ये 95 है अभी यहाँ पर इसका Score. एंड ProWritingAid में यहाँ पर आपको दिख जाएगा गोल्स के साइड में Score लिखा हुआ दिख जाएगा। रिपोर्टिंग की बात करूँ मैं तो let's go to reports, overall score, यही यहाँ पे इसकी रिपोर्टिंग रहेगी Grammarly पे कि कितना वर्ड काउंट से कितना वर्ड है। काफ़ी क्लीन एंड नीट डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगी Grammarly पे। रीडेबिलिटी क्या है, सेंटेंस क्या है, वोकैबुलरी क्या है, एंड इसके यहाँ पे पीडीएफ रिपोर्ट भी डाउनलोड करी जा सकती है। ProWritingAid के बारे में बात करी जाए तो इसकी रिपोर्टिंग आपको यहाँ समरी सेक्शन पे मिलेगी। दिस इज़ द रिपोर्ट और काफ़ी डिटेल्ड रिपोर्ट आपको देखने को मिलेगी ProWritingAid पे। की स्कोर्स क्या है, ग्रामर स्कोर, स्टाइल स्कोर और सेंटेंस लेंथ, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। ग्रामर से लेकर राइटिंग स्टाइल से लेकर के क्या चीज़ें हैं, कहाँ पे इसकी रीडेबिलिटी इंक्रीज हो सकती है, सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाएगी। स्पेलिंग सजेशंस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर मैंने दोनों यूज़ किया है, स्पेलिंग सजेशंस और एडिटिंग एक्यूरेसी में मुझे दोनों ऑलमोस्ट सेम ही लगे हैं, दोनों का डेटाबेस भी सेम ही लगा है, कुछ बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिला है when it comes to spelling या फिर एक्यूरेसी को लेकर के। अब हम लोग करते हैं इसका साइड बाय साइड कंपैरिजन। यहाँ पर ये एक आर्टिकल है जो बहुत अच्छे से फॉर्मेटेड नहीं है, ये सेम आर्टिकल मैंने ProWritingAid में भी डाल के रखा है। दोनों का फिलहाल मैं अभी प्रीमियम वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, फ्री वर्जन के बारे में हम लोग अभी आगे बात करेंगे। तो ये यहाँ पर let's go to Grammarly first. Grammarly पे कुछ इस तरीके के यहाँ पे सजेशंस दे रहा है मुझे। करेक्टनेस पे यहाँ पर मुझे इलेवन इलेवन अलर्ट्स बता रहा है कि ये सारी चीज़ों को यहाँ पे करेक्ट किया जा सकता है। Clarity mostly clear, engaging, very engaging. ProWritingAid की बात करी जाए तो रियल टाइम में मुझे यहाँ पे सिर्फ 32 ही सजेशंस मिल रहे हैं।
और ये आपको यहाँ इंप्रूवमेंट टैब्स में दिख जाएंगे। बट जो ProWritingAid की रियल पावर है वो आती है इनकी रिपोर्ट्स में। ये जो ऊपर जो रिपोर्टिंग सेक्शन दे के रखा है, फॉर एग्जांपल मैं ग्रामर पे क्लिक करूँगा तो ये जितने भी ग्रामेटिकल एरर्स हैं सिर्फ मुझे वही बताए जाएंगे। एंड ग्रामेटिकल एरर्स यहाँ पे 9 इश्यूज फाउंड करेगा, या स्पेलिंग में कुछ इश्यूज है तो ये कुछ है। देन स्टाइल का यहाँ पर ऑप्शन है ताकि जो राइटिंग स्टाइल है यहाँ पर उसको इंप्रूव किया जा सकता है। देन वी हैव थिसॉरस, अगर आपको यहाँ पे सिनोनिम्स वगैरह फाइंड आउट करने हैं, सिर्फ सिनोनिम्स फाइंड आउट करने हैं, ओवर यूज्ड वर्ड्स देखने हैं, उसके लिए यहाँ पर एक अलग रिपोर्ट है। तो ये जो सारी रिपोर्टिंग है ये एक्चुअल में मुझे ऐसा लगा कि ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करा रहे हैं कंपेयर टू Grammarly. Grammarly पे है, Grammarly ईजी टू यूज़ है, बहुत ईजी टू यूज़ है। आप लोग सिर्फ टेक्स्ट डालो, यहाँ पर आपको सजेशन दिखा देगा एंड जस्ट उसको चेकआउट करते जाओ एंड आप लोगों का काम हो गया। काफ़ी ईजीली यहाँ पे Grammarly पे आप लोग वर्क कर सकते हो। लेकिन ProWritingAid में ऐसा नहीं है, ProWritingAid में यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, डिटेल्ड में जा सकते हो। स्पेशली अगर आप लोग एक ब्लॉगर हो या फिर कुछ लॉन्ग फॉर्म कंटेंट लिख रहे हो या फिर if you even if you are writing a book, I think ProWritingAid is a much better option. मेरी ओपिनियन में लॉन्ग फॉर्म कंटेंट के लिए ProWritingAid की जो रिपोर्ट्स है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर आप लोग ब्लॉगर हो या फिर इवन अगर आप लोग अपनी बुक भी लिख रहे हो तो भी ProWritingAid एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे सिनोनिम्स मिल जाते हैं, ग्रामर चेकिंग है, स्टाइल चेकिंग है, रीडेबिलिटी इसमें आप लोग इंक्रीज कर सकते हो। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ये मैं अपनी ब्लॉग पोस्ट के लिए काफ़ी यूज़ करता हूँ कि जैसे कुछ लंबे सेंटेंसेस है तो उसको easy to root, easy to read कैसे बनाया जाए, कौन कौन से वर्ड्स को ओमिट किया जाए। देन स्टिकी है, अगर कुछ ऐसे वर्ड्स है जो स्लो कर रहे हैं रीडिंग प्रोसेस को तो उसको हटा देना चाहिए। तो लॉन्ग फॉर्म कंटेंट के लिए ये जो रिपोर्ट्स है ना, दीज आर अमेजिंग. ना इतना ईजी टू यूज़ नहीं है इसको यूज़ करना, आपको यहाँ पे थोड़ा सा लर्निंग कर्व लगेगा। Grammarly में you just need to copy and paste and you can get started. Short form content के लिए आई थिंक Grammarly काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। For example this is a mail जो लिखा है, मेल के लिए इतने आपको रिपोर्टिंग की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ठीक है पोजीशन को कन्वर्ट कर दिया जाए, आर एम टेक, ठीक है, ऑफ एक्सपीरियंस एंड वेरियस। ये मेरा यहाँ पर मेल सॉर्ट आउट हो गया है। I am skilled and have a strong data structure and algorithms background. We write for clarity. Okay, now it looks perfect. तो Grammarly शॉर्ट फॉर्म के लिए बहुत अच्छा है, बहुत इजीली, बहुत जल्दी यहाँ पर मेरा ईमेल मैंने अपना चेकआउट कर लिया। वहीं पर ही शॉर्ट फॉर्म के लिए ProWritingAid पे मुझे रियल टाइम में ज़्यादा सजेशंस नहीं मिल रहे हैं, मुझे यहाँ पे सारी रिपोर्ट्स पे जाके मैनुअली चेकआउट करना पड़ेगा and it is going to take a lot of time. तो शॉर्ट फॉर्म के लिए Grammarly is better for long form ProWritingAid. Limitations की बात करी जाए तो ProWritingAid premium version में कोई लिमिटेशंस नहीं। Grammarly प्रीमियम में आप लोग सिर्फ 30 डेज में 300 डॉक्यूमेंट्स या फिर 1,50,000 वर्ड्स, दैट्स इट। लेकिन ये भी काफ़ी ज़्यादा इसको सिर्फ यहाँ पे इसलिए लगाया गया है ताकि इसका ओवर यूज़ नहीं हो। तो अगर आप लोग टीम के साथ में शेयर कर रहे हो अपना एक सिंगल लॉगिन आईडी तो शायद से ये आपको पता होना चाहिए। फ्री वर्जन की बात करी जाए तो दोनों के यहाँ पे फ्री वर्जन अवेलेबल है। Grammarly पे फ्री वर्जन पे सिर्फ आपको यहाँ पे बेसिक सजेशंस ही देखने को मिलते हैं एंड एंगेजमेंट वाला आपको प्रीमियम में मिलेगा। क्लैरिटी पे भी सिर्फ बेसिक सजेशंस, सजेशंस ही मिलेंगे। ProWritingAid पे आप लोगों को सारी रिपोर्ट्स अनलॉक मिल जाती है मोस्टली, लेकिन सिर्फ आप लोग 500 वर्ड्स तक ही रन कर सकते हो फ्री वर्जन में। मेरे हिसाब से फ्री वर्जन में भी ProWritingAid ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अगर मेरे पास लॉन्ग फॉर्म कंटेंट भी है और मेरे पास प्रीमियम वर्जन नहीं है तो भी मैं यहाँ पर उसको कट कर करके 500 वर्ड्स को बार बार चेक कर सकता हूँ। प्राइसिंग की बात करी जाए तो जो Grammarly की प्राइसिंग है वो एनुअली आपको dollar twelve U S D per month की पड़ेगी, जिसमें आपको एक बार में up front dollar one four four U S D pay करना पड़ेगा। Quarterly is dollar twenty, monthly is dollar thirty. Grammarly की बात करी जाए तो यहाँ पे इनके तीन प्लान हैं, monthly, yearly, life time. Monthly is one thousand one hundred, yearly is just three thousand five hundred rupees, which is around forty forty five dollars. तो compare to Grammarly ProWritingAid आपको काफ़ी सस्ते में मिल जाएगा और 20% का डिस्काउंट Coupon Code लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। और इससे पहले मैं आगे कंटिन्यू करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि दोनों में से किसी ने भी मुझे यहाँ पे स्पॉन्सर नहीं किया है। ये एक जेन्युइन वीडियो है, मैंने यहाँ पे दोनों को परचेस किया है, दोनों को काफ़ी टाइम तक यूज़ किया है, उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंस। लेकिन अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। इनफैक्ट यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट ही मिलेगा। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज करके। Thank you. Now coming on to the bottom line, I think free में तो आप लोग दोनों ही यूज़ कर सकते हो। पेड वर्जन की बात करी जाए तो Grammarly मेरे हिसाब से तब अच्छा ऑप्शन है जब आपका कंटेंट छोटा हो and you need some easy to use tool, जिसमें आपने कंटेंट पेस्ट किया, फटाफट उसको चेक किया एंड देन फॉरवर्ड कर दिया। अगर वो वो आपका सिनेरियो है तो Grammarly अच्छा है। ProWritingAid तब अच्छा रहेगा जब लॉन्ग फॉर्म कंटेंट हो, जैसे कि ब्लॉग पोस्ट हो गई, बुक्स हो गई, या anything that is greater than 1500 words. तो मेरे हिसाब से ProWritingAid का जो रिपोर्टिंग सेक्शन है, जो रीडेबिलिटी है और जो भी रिपोर्ट्स वो प्रोवाइड करा रहा है, इट इज़ वर्थ इट। और अगर आप लोग थोड़ा सा यहाँ पे उसको सीखने में टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो तो then ProWritingAid is definitely worth it. Plus उसकी जो प्राइसिंग है वो भी काफ़ी अच्छी है। मैं पर्सनली यहाँ पे कौन सा टूल यूज़ कर रहा हूँ, I am using ProWritingAid because of the pricing, because जो मेरा कंटेंट रहता है वो ज़्यादातर लॉन्ग फॉर्म रहता है and I am using the reports very efficiently in my blog post. आप लोग मेरी ब्लॉग पोस्ट जाके चेकआउट कर सकते हो कि किस तरीके से उसकी रीडेबिलिटी रीडेबिलिटी एनहांस करी गई है इस टूल के through. So that was it for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो थम्स अप दे दीजिएगा। चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप लोग नीचे दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हो। And that's all. Thank you so much for watching. I will see you guys in the next one. Goodbye.